अभी की खबर है पंडित हरी प्रिसाच और असिया की जैनती पंडित हरी प्रिसाच और असिया कजन 1 जुलाई 1938 को ततकालिन इलाबाद यानि वर्तमान प्रयागराज में हुआ था इन्होंने पंडित राजाराम से शास्त्री गयान सीखा और 15 साल के उमर में अपनी संगीत यात्रा शुरू की पंडित और असिया ने पंडित भूलेनात के अधीन 8 वर्शों तक अध्यापन किया 1957 में ये उडिसा के कटक में आल इंडिया रेडियो के नीमित कर्मचारी बन गए जहां इन्होंने संगीत कार के साथ साथ कलाकार के रूप में भी काम किया और यहीं से इनकी संगीत यात्रा शुरू हुई 1960 में आकाशवाणी आल इंडिया रेडियो कटक द्वारा मुंबई स्थांतरित होने पर इन्होंने सू बहार वादक श्रीमती अन्नपूर्णा देवी से मार्गदर्शन हासिल किया इनके मार्गदर्शन में पंडिच और अस्या के संगीत को एक नया आयाम मिला और उन्होंने अपने कैरियोर को आगे बढ़ानी के लिए आकाशवाणी छोड़ दिया अपने वर्षों के प्रयोग और समर्पित अभ्यास के बाद इन्होंने एक संब्रधिवक्तिय शली का विकास किया इन्होंने उत्तर भारती शास्त्री बासूरी की अभिवन्जक संभावनाओं का विस्तार करते हुए बासूरी के लिए आलाप और जोड़ का उनका अनूठा अनुकूलन तयार किया इन्हें प्राप्त प्रमख पुरुसकार एवं सम्मान है वर्ष 1984 में संगीत नाटक अकादमे पुरुसकार वर्ष 1990 में महरास्ट गौरव पुरुसकार वर्ष 1992 में पद्मभूशन वर्ष 1994 में यश भारती सम्मान वर्ष 1999 में काली दास सम्मान और वर्ष 2000 में पद्मभूशन आदी झाल झाल